वा, क्या IPO है? जिए थीन कम्पनियों के लिस्टिंग होई है, सबसे पहले उस कंपनी की लिस्टिंग की शुरुबात करते हैं, तो अच्छी होए है, क्योंकि आस तीन में से एक ही अच्छा लिस्ट दिया है, बाके दुने अच्छे डिस्काउंट पर लिस्ट होई है, दो प्रीमियम पर ले करूर रुपे जुटाए है तो अच्छी खासी लिस्टिंग होई है शोरे जल्दी से बाकि दोनों लिस्टिंग के बारे में बता सीजियए जी तो बाकि दोनN Kenia कि दोनों लिस्टिंग किया है दोनों ही लिस्टिंग डिस्काउंट पर हुई है पहले है जन्ना स्माल फाइनेंस बैंक ये इशू प्राइस से 4.34% की डिस्काउंट पर लिस्ट हुई है इशू प्राइस था 414 और NAC पर शेयर आज 396 रुपीज पर खुला था और कम्पनी न दिस्काउंट के साथ लिस्ट होते वे नजर आई है और आई प्यों कुल 4.17 टाइम सब्सक्राइब हो था आई प्यों से कंपनी ने 523.07 करोड़ों पर जुटाए है चली तब चलते हैं संतोष जी के पास सर बहुत बहुत स्वागत है आपका गुद आफ्टून आज तीन क काफी अच्छे देखने को मिले थे सर जो मिस्स कर गए थे जिनको नहीं अलाट्मेंट मिला था क्या अब सेकेंडरी मार्केट मों से खाई सकते हैं संदीब जी देखे मुझे लगता है कि रासी परिफरल जो कपनी है अब आइपियो के बार नाम बात कर रहे हैं तो हमने का कि इसके एक पैरलल कंपनी है जो की लिस्टेड है और रिडिंटन इंडिया बोलके हैं और वो कंपनी के कामकाजी में आफे काफे अच्छे हैं पर आपको देखना चाहिए और मैं अभी भी इस बात पर काइम हो कि आपको अगर कुछी भी गिरावट में परिजारी करनी है तो रिडिंटन मुझे लगता है एक बहतर विकल को सकता है तो जिनके पास है से इनको अलाटमेंट मिला था क्या राशी पैरिफरल में अपना प्राइस से आप स्टॉप लगा सकते हैं तो राशी पैरिफरल को होड़ कर सकते हैं दो स्मॉल फिनांस बैंक हैं जना स्मॉल फिनांस बैंक और कैपिल स्मॉल फिनांस बैंक हलाकि जना को रिस्पॉंस अच्छा मिला था कैपिल के तुलना में लेकिन दोनों की डिस्काउंट के साथ लिस्टिंग हुई है इन दोनों में क्या राए होगी सर्ट जना फिनांस बैं तो प्रोविजिन को लेकर भी अगर देखा जाया तो तक्रीब जह है अगर मैं प्रोविजिन को चिजडर करता हूं उसके बाद बॉक वैल्यू प्रोविजिन से निकालता हूं उनके उसके बाद लग रहा था कि यह 2.1 टाइम सब्सक्राइब जो कि अगर आप सिंप्ली पास पास रहते हैं तो वो जो कि इसमें नहीं हो 30% के आस पास पास था तो मुझे लग रहा है कि यह बैंक में अभी बीस आयद हो सकता है तो किसी भी गिरावाट में जना फिनेंशिल बैंक को लेना चाहिए और कैपिटल में दोड़ा उसा प्राइसिंग इसु था कि उसको 414 पे लोगों ने IPO में इसमें पैसे लगाए थे अच्छा रिस्पॉंस इस IPO को भी देखने को मिला था और जिसको 414 पे नहीं मिला अभी 373 का भाव है अभी ले लें या थोड़ा रुकें जन्हा की बात कर रहे हैं तो आख जी जन्हा की बात कर हो हां तो मुझे बात थोड़ा धोड़ा आपद सब्सक्द आप सकते हैं दीरे दीरे जैसे गिरे और इसमें आप अपनी पोजिशन्स एड़ कर सकते हैं शौरे और क्या एक्शन हुआ है आज में बोर्ड में जी में बोर्ड में खुला हुआ है उसको नाम है विभोर स्टील ट्यूब्स यह आई पोगर सब्सक्रिप्शिंग अगर बात करें तो आज 14 फरवरी को 12 बज़े तक ही है 54.03 सब्सक्राइब हो गया था और ग्रे मार्केट में कंपनी को 110 रुपीज का प्रेमियम मिल रहे है वालकि प्राइस बैंड है 141 से लेकर 151 रुपीज का यह अच्छा खासा प्रेमियम कंपनी को जी में मिलता हुआ नजर आ रहा है तो कल भी 27 गुना भर गया था और शायद ज सब्सक्रिप्शन के आपकी क्या रहा होगी संतोर सर विभोर स्टील ट्यूप यह कंपनी खास करके जिंदल को अपने प्रड़क्ट बेचती है 90 पसंद के आसपास इनकी आए जो है वह जिंदल पाइप को सप्लाई करने पर ही आती है यह पाइप बिनाने के कारोबार वाली कि आपकी के लिए रहे हैं तो वकिंदल के लिए लेगी तो थोड़ा बॉटम लाइन इनका सुदर सब्सक्राइब कि इंटरस्ट आउट को जो पैंकों का है वो कम होगा और कंपनी के पास जो कि आए इसमें से वकिंदल ही आरा के फेक्स में नहीं डाल दे कंपनी इसका मतल कि दोड़ी हो सकती है कि शुदर जाए लेकिन मैं कोंगा कि कि आपको देखना से कि लिए अगर लगता है तो यह आप अपलाई करें असमें लॉंग टर्म के लिए नहीं नहीं ठीक है तो विबोर स्टील ट्यूप्स नमबर सब्सक्रिप्शन के काफी जबरदस देखने को म अजय कि अगर चीज में कहना चाहूंगा कि जब लॉंग टर्ण आप टिंगे तो भी मतलब अब अब लगते हैं अब लॉप्स तो अप्या टीज जो कि नहीं पीर्स में दिये हैं तो अब अब लॉप्स तो पॉलो टीप से पाफी नीचे हैं सभ्टी परशन के अस-पास है तो मुझे लगता है कि वो जो रिटर्न रिशो रिटर्न और एकुटी बेस दें 10% है इसलिए मैं कहा रहा हूं कि आपको सॉट्टर्म के लिए अगर जो भी बनेगा लेके निकल जाए तो आपको आपका की लिस्टिंग गें के लिए ही अपलाई करना है यहां पे क्योंकि ग्रे मार्केट प्रीमियम अच्छा है तो यहां पे अगर प्रैसा बनता है तो लिस्टिंग गेंपे आप जो भी बनेगा लेके निकल जाए है शौरे एसे में साइड में किस तरह का एक्शन है जिसका नमें वाइस चैवल इंडिया शॉर्ट फार्म है उसके डब्लो टी आ ग्रे मार्केट में कंपने को 76 रुपीज का प्रीमियम मिल रहा है प्राइस बेंडर 147 रुपीज का यानि फिफ्टी परसंट के आसपास ग्रे मार्केट में मिलता वह नजर आ रहा है चौता फरवरी तक यह खुला है यानि कि आज ही इसका लास्ट डे है और करीब 34 गुना के आसपास के सब्सक्रिफिन आगे है आंकरा बहुत इंटरस्टिंग है यहां पर हम देख रहे हैं कि विबोर्ट पर यहां पर यहां पर देख रहे हैं कि यह ज्यादा बड़ा साइस तो वाइस ट्रैवल इंडिया का है क्या रहा होगी सर आपकी इस डब्लू टी आई पर जो कुरूड नहीं है और कंपनी है कि लिस्ट होने वाली है यह इंट्रेस्टिंग है जब्लू टी रही लेकिन अगर आप देखें कि यह कपनी कफ इंट्रेस्टिंग उजह लगती है कि कंप्री जो कार इंटल में हैं और इनके जो मुनाफिय हैं वोसमें काफी जादा प्रती होई अगर आप देखें लास्त दोजार बीश एक देख 2021, 2022, 2023 में जो इंका पैट है बढ़कर 10 क्रोड रुपया माज 2023 में जब इनो ने पोस्ट के नमबर तब थे और अभी जो 6 महीनी के नमबर जो कंप्री क्यों क्पोस्ट की है उसमें 11 क्रोड रुपया का मुनाफ़ा अधरी है 11.36 क्रोड तो और पैटมาर्जिन 6% के आज़ पा चौबस परसंट के करीब है काफि अच्छी है रिटरन और कैपिल इंपलर अगर आप देखें तो 21 परसंट है और कार रेंटल में है कमनी के पास कुछी सो करी कार है करीब और इनके जो पीर से मुझे लगता है कि वो आई टीजी की कमनी है आई टी एक्षेल इंटरनेशनल ट्रेबल हाउस लग उसमें है लेकिन ये कमपनी काफी उबरती है और उबरती भी है और इसके नंबर्स में काफी इंचिल ग्रोथ है तो मुझे रखता है कि यहां पर आपको ध्यान रखना चाहिए और इसमें सब्सक्रिप्शन करना चाहिए हम ठीक है तो यह रहा है फिलाल जाथ तक कर डब्लू टीए की बात है सरे वीच हमारे साथ एक हमारे यूट्यूब पेज पर दर्शक जोड़े हैं उनका भी सवाल हाली में लिस्टेट कंपनी है अगर आप उसको भी अड्रेस कर पाए प्लीज इपैक डूरेबल सर इसका आ जो असी रुपे के आसपास का है लोर लेवल से आज कुछ बाइंग इंटरस्स जरूर देखने कुमला लेकिन इनकी जो खज़दारी का प्राइस है सर जो इनको आई-पयो में अलॉट्मेंट हुआ है उससे करीब करीब पचास रुपे नीचे स्टॉक का भी ट्रेट कर रह ही है लेकिन चुकि इन दोनों है जितना भी हम देख रहा है और उसके बाद जिल्स्ट हो रही है मांकेट मतलब आपको कहलें की पैनलाइज करने की तरफ ज़्यादा दे रहा है देंट रिवोर्ड लेकिन कंपनी ठीक है कंपनी के आरो सी आरो इच्छे हैं तो और डैक भी म मैंनेजबल है आपको होल करना साही है मज़े करता है ठीक है तो कोई फ्रेश कहजारी भी कर सकता है या कोई अबरेज भी कर सकता है अब देखे जारी के लिए तो मैं नहीं हूँगा कि आप पास और लडी है नई लिस्टिट कंपनी अगर यह जिनरी टेनिगा जाता कि अग पर आप दुबारस हो सकते हैं ठीक है एक से दो तिमही के नतीजों का वेट करने अगर नंबर अच्छे आते तो हो सकता है कोई बांस बैक आजाए उससे आपका जो घाटा है उसमें कमी देखने को मिल सकती है तो मिश्रा साहब आई होप आपका जो आई पे से जड़ा का तो आपको जब कभी भी आपके दर्सक्त कभी भी कोई चीज खरीदे हैं को कि शला पर तो अपने अपने फिनेशनल से उसके बारे में ठोक बजा कर देख लें पैसा आपका है तो आपका लगता है आपको जितना 360 की हर कोई भी आनलिस्ट नहीं देख पाता है इसलिए आ आपको उस तरह से करकर ही पैशे लगाए चलिए सर बहुत बहुत धन्यवाद आज आप छुटी के दिन क्योंकि बसंद पंचमी कर दिन है तो काफी सारे ऐसे राजिया जो की चुटी मना रहे है तो आपको बसंद पंचमी की बहुत बहुत शुपकामनाई सर और वाह! क्या IPO है!